सेंडेरी स्कूल संचालक 12 पीज माफ़ी के बाद भी पालकों पर स्कूल फीज जम्म करने के लिए दबाव बनाये जा रहा है स्कूल लेकर पालकों ने तहसिल कर ले पहुंचकर कलेक्टर की नाम ग्यापन सौपा इसमें बताया कि स्यान्डु इंटरनेशनल स्कूल शीपावर्ड की संचालक द्वारा साथ सितंबर को पालकों की मीटिंग बलाकर क्लास एक से आठ तक की स्कूल पीस माफ की जा चुकी है कक्षण 9 से 11 तक टिशन पीस का 80 प्रतुशत ले जाने पर सहमती बनी थी लेकिन बाद में संचालक की कहने पर प्रचार कवितर तरवेदी द्वारा पालकों पर पीस जम्म करने के दबाव बना है ज्वारा इस दौरान पालक राम वलास राजपू संधी बदूरिया प्रफ अधिकांश पालकों ने पीस जम्मा करने पर सहमती व्यक्त किती शासने वमनाले के निर्देश अनुसार पीस ली जा रही है अंकुष विश्व कर्मा की रिपोर्ट अधनी संचलक महते के द्वारा इस बार्स को सून्य सेशन घोशित किया जाता है जो की संचलक के द्वारा कर दिया गया जो की अनुचित है और इस पर कारवाई उचित होनी चाहिए हम सभी पालकण यही चाहते हैं कि इस प्रकार का जो विवार संचलको और शिक्षक के द्वारा अमर साथ किया जा रहा है यह बहुत ही अनुची था और इसमें बच्चों की पढ़ाई भी इनहीं लोगा के कारण प्रभावित हुई थी उन्होंने खुद आगे रे करके वा इसके बाद में धर्ना प्रदरसन के लिए बात दे हैं इसकी सारी जाहत दरी शातन्त रसाथ मोजे के नाम से स्रीमान करेक्टर मोजे विवागी अधितारी निर्गया जिसे इसकुर संचलक के पीश माती के बाद भी पालको पर पीश रसूल ली करने के बावर मोजे जी वि स्री जैसिंग राजपूर जी के द्वार मात की जा चुकी है एवं कक्षा नौगी से ग्यारवी तक क्यू संचीज का अक्सी प्रदिशात लिया जाएगा यह वनोंने का था परंतो श्री जैसिंग राजपूर जी के कहिनने पर जिनांग उनिस नों 2020 को प्रिंसिपल स्रीमत प्रिवाओं को प्रिवाओं को लिख कर देना होगा यह तो पालक अपने बच्चों की स्कूल भी जमा करा नहीं तो इस प्लास में बच्चा उसी प्लास में रहेगा इस अगली के बच्चा उसे अगली प्रिवेश नहीं दिया जाए गाया यह तो पालकों के द्वारा प्रचार मोदें ईसे कहा गया है कि स्री संचला या सिर्थ हाट्ति के द्वारा साथ मों को पालकों को कीत माफी कर दी गई है जो मेडिया में भी आ चुका प्रचार